मैं आपको घर पे ट्राइ करने के लिए कुछ कोश्यंस जो हैं आपको as a homework दे रही हूं तो आपने इन सभी कोश्यंस को solve करके देखना है ठीक है और next वीडियो में इनकी answer जो है आपको send कर दोंगी तो आप देख रहे ना और अंसर हमेशा zero आता है ठीक है next question में माइनस 14 माइनस 2 अगर same sign है हमने यहीं पढ़ा है अगर sign जो है same है तो जो उसका answer है वो क्या होगा हम क्या करते हैं उनको plus करते हैं तो उनको plus करेंगे और जो answers है उसमें हम किसका sign लगाएंगे जो बड़ी ट्रम है उसका sign लगाएंगे थर्ड कोशन में एक minus का है और 8 क्या कि कोई sign यह means वो किसका है प्लस का है तो plus minus, different sign हो गए तो यहाँ पर आप क्या करोगे? different sign में हम मैनस करते है तो मैनस करोगे और sign बड़ी ट्रम का लगाएं जहां पर फिर दोनो한다 sign is minus, minus ॏ किसके हो गए यह प्लस के होगे तो दोनों की माइनस मेंस कर जाते है प्लस हो जाते है और सेम साइन है तो हमने प्लस करना है वहाँ पर दोनों को प्लस करोगे और साइन बड़ी ड्रम का आएगा understand तो ऐसी आपने ये सभी questions जो है try करके देखनी है ठीक है I hope you will see the video carefully and do the questions answer honestly and one thing is more कि जो definitions मेंने टिक की हुई है मैं अपको वो page भी send करूंगी तो आपने वो definitions जो है अपनी notebook पे write करनी है और उनको learn भी करना है और ये सभी sums जो मेने आज दिये है ये sums वो भी आपने अपनी notebook पे write करने है thank you very much class